बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति Vastu ka Sach सिर्फ कमल नंदलाल के साथ में। तभी तो आपसे कहता हूं कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमल नंदलाल तो ये कहता है कि शेयर तो बनता है, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत बड़ा काम करता है। आपका एक शेयर आपके जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य तो लाता ही लाता है, साथ ब साथ के अंदर किसी दूसरे के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को दूर करता है। कितने बड़े पुण्य का काम करता है आपका एक शेयर। तभी तो कमल नंदलाल ये कहता है कि शेयर तो बनता है, इसलिए शेयर ज़रूर करें। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कुंडली देखूं, आपकी कुंडली का विवेचन करूं, आपकी कुंडली देख करके कोई आप प्रश्न पूछना चाहते हैं, कोई ऐसी, अ, समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, या आप अपने घर का, ऑफिस का, अपनी इंडस्ट्री का Vastu दिखाना चाहते हैं, या किसी जटिल से जटिल समस्या का सरल समाधान चाहते हैं, कोई उपाय चाहते हैं, तो सीधा जाइए हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर, सीधा मेरे प्रोफाइल पर आकर सर्विस सेलेक्ट कीजिए, मैं आपके, और वहीं से ही सीधा मुझे कॉल मिला लीजिए, मुझे आपके कॉल का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और Vastu ka Sach में सबसे पहले बात करेंगे आज के विषय पर। मित्रों, आज हम एक बहुत खास चीज़ आपके सामने लेकर आते हैं और हमारा जो विषय है वो भी बहुत खास है। इस वजह से बन गया है कि ये अपने आप में बहुत ही एक, अ, कमाल की जानकारी आपको देगा। एक ऐसा पक्षी जो बहुत बड़ा बदलाव लेके आ सकता है आपके जीवन में, और हमारा विषय भी इसी पर टिका है। Vastu अनुसार लिविंग रूम में लगाएं इस पक्षी की तस्वीर और पाएं बड़ी सफलता। कौन सा पक्षी है ये? देखिए, ये पक्षी एक्चुअल वर्ल्ड में आज की डेट में तो नहीं है, लेकिन जिस प्रकार हमारे गिद्धराज नहीं है, मतलब यूं मैं कहूं कि गरुड़ नहीं है संसार में, लेकिन उनका वर्णन शास्त्रों में दिया गया है, उसी प्रकार से वेस्टर्न Vastu में और चाइनीज Vastu में, फेंगशुई में इस पक्षी का वर्णन है। देखिए, इस बारे में हम बात करेंगे। जब हम अपने घर को सजाने के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यह विचार आता है कि Vastu के हिसाब से घर को कैसे सजाएं, कैसे संवारें उसे, ताकि घर में शुभता आए, ताकि घर में चीज़ें पनपें। मनुष्य के जीवन में Vastu का बहुत विशेष महत्व है, क्योंकि Vastu ही हमें इंडिकेशन देता है क्या सही है और क्या गलत है दिशाओं के अनुसार। जैसे ज्योतिष हमें इंडिकेशन देती है ना कि यह समय अवधि हमारे लिए सही है, यह समय अवधि हमारे लिए गलत है, दशाओं के हिसाब से। उसी प्रकार से दिशाओं के हिसाब से Vastu हमें ये इंडिकेशन देता है।
घर का Vastu उचित होने पर हमारे जीवन में सुख और समृद्धि आती है, और वहीं अगर Vastu में गड़बड़ हो तो Vastu की जो कमियां हैं ना, वो हमारे जीवन में तनाव पैदा कर देती हैं, हमारे जीवन को उलट पुलट कर देती हैं और धन की समस्या पैदा कर देती है। सबसे पहली बात, स्वास्थ्य और धन, ये दो ऐसे एंगल्स हैं जीवन के जो Vastu बिगाड़ देता है बिल्कुल बुरी तरीके से। Vastu में ऐसा माना जाता है कि लिविंग रूम में पक्षियों की तस्वीर बहुत सकारात्मक परिणाम लेकर आती है। लिविंग रूम आजकल, एक ज़माने में ड्राइंग रूम अलग होता था, डाइनिंग रूम अलग होता था, आजकल लिविंग रूम में तब्दील हो गई है क्योंकि चीज़ें जो है वो सिमट गई हैं, है ना। तो आजकल ड्राइंग, डाइनिंग, बैठक, सोफ़ा सब एक ही जगह पे एक ही कमरे को डिज़ाइन कर दिया गया। वहीं लोग बैठ कर के खाना खाते हैं, टीवी देखते हैं और बातचीत करते हैं, मैगज़ीन पढ़ते हैं, अखबारें पढ़ते हैं, क्योंकि चीज़ें सिमट गई हैं। कई बार कई बार ऐसा भी होता है कि काफ़ी मेहनत के बावजूद भी, ध्यान से सुनिएगा, हमें सफलता नहीं मिलती और सफलता हमसे कोसों दूर होती है। लेकिन जहाँ पक्षी होते हैं, आप देखिए चहचहाट होती है, वहाँ का वातावरण अपने आप में ही आनंद में हो जाता है। आप कितने भी डिप्रेशन में हो, आप ये देखिएगा जहाँ हरियाली है, जहाँ खुशहाली है, वहाँ पक्षी ज़रूर रहेंगे, है ना। और हम भी पक्षियों के लिए, हम सनातनी हैं, हम भी पक्षियों के लिए दाना, चुग्गा, पानी की व्यवस्था करते हैं, है ना। कुछ ऐसे पक्षी हैं जिनका वर्णन मैंने जैसे कहा चीनी वास्तुशास्त्र फेंगशुई में दिया हुआ है और सात ब सात के अंदर वेस्टर्न Vastu में भी दिया हुआ है। हालांकि इसका एग्जिस्टेंस इस पक्षी का जिसकी मैं बात कर रहा हूँ संसार में नहीं है। पक्षियों की मौजूदगी जैसे मैंने कहा सकारात्मकता को बढ़ावा देती है और शास्त्र ये कहता है, वेस्टर्न वास्तुशास्त्र की कई ऐसे पक्षी हैं जिनके चित्र लगाने से हमारे जीवन में पॉजिटिविटी आ जाती है, मगर कई बार असली पक्षियों को घर में रखना संभव ही नहीं है, है ना। अब जैसे हम मोर का पिक्चर लगवाते हैं या मोर पंख लगवाते हैं, लेकिन मोर को रखना संभव नहीं है, है ना। कई ऐसे पक्षी हैं जिनको नीलकंठ को रखना संभव नहीं है, चकोर को रखना संभव नहीं है, है ना, हंस को रखना संभव नहीं है, है ना। इसी प्रकार से एक ऐसा पक्षी भी है वेस्टर्न Vastu में और चीनी Vastu में, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न दोनों में वर्णन है इसका, जिसकी मूर्ति या तस्वीर लगाई जा सकती है, लेकिन वास्तविकता में वो विलुप्त हो चुका है। और ये है फिनिक्स। Vastu, जो चीनी वास्तुशास्त्र उसमें ये बताया गया है कि लिविंग रूम में फिनिक्स जो है उसकी अगर तस्वीर लगा ली जाए तो ये बहुत शुभ माना जाता है। फिनिक्स क्या है समझा जाए। फिनिक्स अग्नि का प्रतिनिधित्व करता है। जो पौराणिक इनके पुराण हैं, चाइनीज़ पौराणिक, यानी कि पौराणिक का मतलब है इनके जो ग्रंथ हैं उसके अंदर इसे मृत्यु के बाद में फिर से जीवित बताया गया है। और फिनिक्स के आंसुओं से भी उपचार हो जाता है। मूलतः ये अग्नि का प्रतीक माना गया है। ये जो पक्षी है ये अग्नि का प्रतीक माना गया है, इसी के कारण से इसे पॉजिटिविटी दी जाती है। अगर इसके बारे में खोजबीन की जाए तो, और इसकी कहानी अगर सुनी और पढ़ी जाए तो। एक मूवी भी आई थी हैरी पॉटर, अगर आपने देखा हो तो उसमें फिनिक्स का वर्णन है पूरी तरीके से। आप देखिए, इस बारे में रिसर्च कीजिए, आपको पता लगेगा। और फिनिक्स अत्यधिक शुभ माना जाता है वेस्टर्न मोड पे भी और ईस्टर्न मोड पे भी, लेकिन भारत के वास्तुशास्त्र में इसका कोई वर्णन नहीं है। लेकिन मैंने अपने निजी अनुभव से पाया है कि फिनिक्स की अगर पिक्चर्स हम लगाते हैं या उसके लॉगरिथम्स हम लगाते हैं तो उस समय पर उस घर में काफ़ी पॉजिटिव वाइब्स आ जाती हैं। Vastu जो वहाँ का है, चीनी वास्तुशास्त्र, उसमें माना जाता है कि फिनिक्स पक्षी की तस्वीर घर में लगाने से आपके लिए सफलता के रास्ते खुलते हैं, क्योंकि अग्नि का प्रतीक है और हर बाधा को जला देता है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार भी कर देता है। वास्तव में फिनिक्स पक्षी कहीं पाया नहीं जाता है, जैसे मैंने कहा आपसे, ये एक पौराणिक पक्षी है जो पॉजिटिव एनर्जी का संचार करता है। तो इसे कहाँ लगाना चाहिए? इसे लिविंग रूम में लगाना चाहिए और लिविंग रूम की दक्षिण पूर्वी वॉल पे, यानी अग्नेय कोण की वॉल पर अगर इसे लगा दिया जाए तो ये जीवन में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी लेकर आता है और बहुत ज़्यादा सफलता प्रदान कर सकता है। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपका और हमारा, हम सभी का आने वाला जो कल है आज से कुछ बेहतर हो, कुछ सुंदर हो और सफल हो। कल Vastu ka Sach में आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।